जन्वेसंबर्व की चंदोसी कोटवाली चेत्र में पुलिस और बदमाशों के बीच मुढभेड, मुढभेड में एक सिपाई और बदमाश गायल, दोनों गायलों को ईलाज के लिए C.N.C. चंदोसी में भक्ति कराया गया। लोगडाउन के इस समय में भी पुलिस और बदमाशों के बीच मुटबेड का दोर जारी है एक ऐसा ही मामला जनतर संबल की चंडोसी कोटवाली छेत्री से सामने आ रहा है जापर पत्रोवा चुराहे के पास पुलिस और बदमाशों के बीच मुटबेड हो गई जिसमें एक स सिपाई को गोरी लगने से वे घायल हो गया जबकि पुलिस की जवाबी कारेभाई में एक शातिर 25,000 रुपे का इनामी अपरादी नसीम भी घायल हो गया दोनों घायलों के इलाज के लिए से चिकस्ताले चंडोसी में भक्ति कराया गया है घायल बदमाश से पुलिस ने ए चक्किंग चल लए थी इसी दोरान दो अपराधियों को रोकने की कोशिस की गई जिन्हों ने पुलिस पर फायर किया जिसमें हमारा एक कॉंस्टेबल घायल हुआ और उसी काउंटर फायरिंग में एक अपराधी भी घायल हुआ है ये पत्रववा चोरहाब के पास में और अपर बाद इन लोगों को भी हश्टल भेजा गया है जब इनके बारे में जानकारी की गई तो नसीम नाम का अपराधी है जो असमोली थाना च्यतर का रहने वाला है और और निखासा थाना च्यतर से बांचित था ये गंग इसी क्रिमिनल हिस्ट्री जब पताकी गई है तो